क्लास नाइन्थ के एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे सामने। इसमें कह रहा है curved surface area of right circular cylinder is 4.4 metre square. एक सिलेंडर है जिसका कर्व्ड surface area है 4.4 मीटर स्क्वायर, तो C S A C S A equals to 4.4 metre square. आगे क्या कह रहा है, if the radius of the base of cylinder is 0.7 metre, radius दे रखा है हमें इसके बेस का 0.7 मीटर, फाइंड इट्स हाइट, हमें इसकी हाइट निकालनी है, ठीक है, एच हमें फाइंड करना है। तो सी एस ए दे रखा है तो इसी का फॉर्मूला लगा देंगे हम, C S A curved surface area of cylinder क्या होता है, टू पाई आर एच, ठीक है, वैल्यूज पुट करेंगे इसकी, तो C S A, C S A है फोर पॉइंट फोर मीटर, तो four point four metre square equals to two multiply में पाई की value twenty two by seven multiply में आर है हमारा जीरो पॉइंट सेवन मल्टीप्लाई में एच एज it is रहेगा हमारा, ठीक है। तो सेवन से जीरो पॉइंट सेवन को कैंसिल आउट करेंगे तो आएगा point one, zero point one आएगा, ठीक है। उसके बाद जो कैलकुलेशन होती है वो करते हैं, ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई में twenty two, forty four, forty four multiply में जीरो पॉइंट वन, तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट फोर मल्टीप्लाई में एच, और इधर भी हमारा क्या है फोर पॉइंट फोर मीटर स्क्वायर। तो ये फोर पॉइंट फोर उधर जो फोर पॉइंट फोर है हमारे पास उसको ले आएंगे इधर, जो हो जाएगा डिवाइड में, तो four point four equals to H. यहाँ हमारा मीटर स्क्वायर में है और ये है मीटर में, तो मीटर से स्क्वायर कैंसिल और फोर पॉइंट फोर से वन जा पर फोर पॉइंट फोर तो आएगा वन, ठीक है। तो हाइट क्या आ गई हमारी वन मीटर, यही होगा हमारा आंसर। क्लास नाइन्थ के एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है the inner diameter of circular well, circular well is 3.5 metre. इसका डायमीटर दे रखा है हमें एक वेल का 3.5 metre. It is 10 metre deep, और ये कितना गहरा है, 10 मीटर गहरा है। इसको हम हाइट भी माप सकते हैं, ठीक है। फाइंड, हमें फाइंड करना है फर्स्ट, फर्स्ट में क्या फाइंड करना हमें, its inner curved surface area, ठीक है। तो कर्व्ड surface area निकालना, उससे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें हाइट दे रखी है टेन और डायमीटर दे रखा है थ्री पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। तो यहाँ से हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, रेडियस। रेडियस क्या होता है टू, ठीक है, two R equals to D.
तो रेडियस क्या हो जाएगा? R equals to D by two तो रेडियस यहाँ पर हो जाएगा हमारा डी की वैल्यू है three point five by two इसको काटना नहीं है, हम इसको एज it is फॉर्मूले में वैल्यू रखेंगे थ्री पॉइंट फाइव अपॉन में टू तो हमें निकालना है curved surface area curved surface area क्या होता है? C S A curved surface area होता है two pi R H cylinder का, ठीक है? तो C S A equals to two multiply में पाई की value twenty two by seven multiply में आर की वैल्यू are की value three point five by two तो थ्री पॉइंट फाइव अपॉन में टू मल्टीप्लाई में हाइट हाइट है हमारी टेन, ठीक है। तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, सेवन से ये जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव पर, और <clears throat> ज़ीरो पॉइंट फाइव को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव, ठीक है। तो ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई में इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आ रहा था फाइव, तो ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई में फाइव, ट्वेंटी टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो, फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो कैरी वन, फाइव टू ज़ा टेन और eleven, one hundred ten metre square. तो इसका इनर कर्व्ड surface area क्या होगा? ये ये होगा हमारा फर्स्ट का आंसर। सेकंड में क्या कह रहा है? Cost of plastering the curved surface area at the rate of forty per metre square. हमें निकालना है प्लास्टरिंग, अगर हमें इसके अंदर प्लास्टरिंग करवानी है फोर्टी, चालीस रुपये पर मीटर स्क्वायर के रेट से, ठीक है, कर्व्ड surface area को, मतलब इसी एरिया को हमें करवाना है प्लास्टरिंग। तो कॉस्ट, कॉस्ट का क्या फॉर्मूला होता है? रेट मल्टीप्लाई में एरिया, ठीक है। तो रेट क्या है हमारा? फोर्टी मल्टीप्लाई में एरिया, एरिया है हमारा one hundred ten metre square. तो इससे फोर्टी जीरो जीरो दो जीरो है हमारे पास, और इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, और दो जीरो हैं तो वो इसके पीछे लगा देंगे, तो इतने रुपीज, यही हो जाएगा हमारा सेकंड का आंसर, ठीक है। क्लास नाइन्थ के एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर एट है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है in a hot water heating system there is a cylindrical pipe of length 28 metre. मतलब हमें एक पाइप दी गई है जिसकी लेंथ, हाइट मान सकते हैं हम, हाइट कितनी है 28 metre and the diameter is 5 centimetre, और डायमीटर कितना है 5 सेंटीमीटर, ठीक है, D equals to 5 centimetre. Find the total radiating surface on the system. हमें निकालना है कि उसका रेडिएटिंग सिस्टम मतलब कितना, कितनी पाइप जो है वो गर्म होकर पानी को अंदर जो पानी होता है उसके उसे गर्म करती है, ठीक है।
तो हाइट है हमें मीटर में और डायमीटर है सेंटीमीटर में, तो इसे भी हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ से हमें रेडियस निकालना पड़ेगा और उसे मीटर में चेंज करना पड़ेगा। तो radius R equals to five by two, ठीक है, और ये होगा सेंटीमीटर में, तो इसको कैंसिल आउट करने पर आएगा 2.5। अब इसे मीटर में चेंज करना है तो हमें डिवाइड करना पड़ेगा 100 से, ठीक है। तो 100 से पॉइंट यहाँ पर है तो पॉइंट कहाँ पर आ जाएगा, 1 और 2, पॉइंट आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ आ जाएगी 0, तो ये हो जाएगा रेडियस हो जाएगा हमारा 0.025 मीटर, ठीक है। तो रेडिएटिंग सरफेस पाइप जो होती है उसके ऊपर और नीचे कोई ढक्कन तो होता नहीं है, ठीक है, कुछ इस तरह से होती है, यहाँ पे यहाँ से भी खुली होती है और यहाँ से भी खुली होती है। तो हमें क्या निकालना है यहाँ पे, कर्व्ड surface area, ठीक है। तो C S A radiating system क्या होगा उसका, C S A curved surface area ही होगा। तो सी एस ए क्या होता है, two pi R H, values रखते हैं टू मल्टीप्लाई में पाई की value twenty two by seven multiply में आर, आर कितना है हमारा zero point zero two five multiply में हाइट, हाइट है 28। सोल्व करते हैं तो सेवन ट्वेंटी एट है ये, ठीक है, ट्वेंटी एट, सेवन फोर ज़ा twenty eight and two multiply में ट्वेंटी टू ये हो जाएगा फोर्टी फोर, और फोर मल्टीप्लाई में ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ये कुछ इस तरह से होगा zero point zero two five को हम फोर से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो हम इसे लिख सकते हैं 0.1, तो मल्टीप्लाई में 0.1, और जब हम इसे 0.1 से मल्टीप्लाई करेंगे 44 को तो ये हो जाएगा हमारा 4.4 मीटर स्क्वायर। ये होगा हमारा total radiating surface, total radiating surface, ठीक है, यही होगा हमारा आंसर। क्लास नाइन्थ के एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर 9 है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है फाइंड, हमें फाइंड करना है क्या, the lateral curved surface area, lateral surface area या कर्व्ड surface area एक ही होता है, of a close cylindrical petrol storage tank. एक पेट्रोल स्टोरेज टैंक है सिलेंड्रिकल, ठीक है, that is 4.2 metre in diameter, मतलब उसका डायमीटर कितना है 4.2 metre and 4.5 metre in height, और वो 4.5 मीटर मतलब हाइट उसकी कितनी है? 4.5 मीटर। ठीक है, तो हमें डायमीटर गिवन है, यहाँ से हम क्या निकालेंगे? रेडियस, तो r equals to 4.2 upon में 2, तो इसको कैंसिल आउट करने पर आएगा टू टू ज़ा फोर पॉइंट टू वन ज़ा टू मीटर। रेडियस आ गया हमारा 2.1 मीटर। हमें क्या निकालना है? कर्व्ड surface area, तो C S A, C S A curved surface area क्या होता है हमारा? Two pi R H. Values put करेंगे, टू मल्टीप्लाई में twenty two by seven multiply में आर की वैल्यू है हमारी टू पॉइंट वन मल्टीप्लाई में हाइट है फोर पॉइंट फाइव। ठीक है, तो सेवन से ज़ीरो पॉइंट थ्री पर ये कैंसिल होएगा। ठीक है, और ट्वेंटी टू, टू और ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर, और ज़ीरो पॉइंट थ्री और फोर्टी फाइव को मल्टी, फोर पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा वन पॉइंट थ्री फाइव, और जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आएगा फाइव फाइव नाइन फोर। ठीक है, five nine four metre square. तो हमारा फर्स्ट का आंसर हो जाएगा five nine point four metre square, मतलब हमारा कर्व्ड surface area जो आएगा सिलेंड्रिकल पेट्रोल टैंक का वो होगा इतना। नेक्स्ट में क्या कह रहा है सेकंड में, how much steel was actually used if one by twelfth, one by twelfth of the steel was wasted. अगर एक बटे बारह, वन बाई ट्वेल्थ स्टील अगर वेस्ट हो गया तो उसमें टोटल कितना स्टील लगा होगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले क्या निकालेंगे इसमें, हम निकालेंगे इसमें टोटल surface area. ठीक है, टोटल surface area क्यों निकालेंगे, क्योंकि जो पेट्रोल टैंक होता है वो क्या होता है, क्लोज होता है। ठीक है, और उसे बनाने में वन बाई ट्वेल्व अगर वेस्ट हुआ है तो हमें निकालना है टोटल, मतलब हमें टोटल ट्वेल्व जो होता है नीचे वो निकालना है। ठीक है, तो total T S A, total surface area क्या होता है हमारा, two pi, two pi R, R plus H. Values put करते हैं, टू मल्टीप्लाई में twenty two by seven multiply में आर की वैल्यू टू पॉइंट वन मल्टीप्लाई में आर प्लस एच, आर है हमारा टू पॉइंट वन प्लस में फोर पॉइंट फाइव। ठीक है, सभी को कैलकुलेट करते हैं, कैलकुलेशन में देखते हैं हमारे क्या क्या आता है। ठीक है, तो प्लस करेंगे, ठीक है, तो सेवन से ज़ीरो पॉइंट थ्री पर और टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू, ये हो जाएगा हमारा फोर्टी फोर। और अंदर जो हमारे ब्रैकेट की वैल्यू है उसे मल्टी, उसे हम कर लेते हैं प्लस, तो वो भी मल्टीप्लाई में बाहर आएगी। तो five plus one six and two plus four, ये भी होगा हमारा सिक्स, सिक्स पॉइंट सिक्स। अब जब हम तीनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा आंसर आना चाहिए eighty seven point twelve, eighty seven point one two metre square. तो टोटल surface area होगा हमारा ये, लेकिन ये आंसर नहीं होगा हमारा। आंसर हमें कैसे निकालना है, मान लेते हैं, ठीक है, कि लेट एक्चुअल में हमारा स्टील कितना था, टोटल स्टील एक्स था, ठीक है, let total steel be X. Area wasted, waste कितना हुआ है, waste steel equals to one by twelve, one by twelve waste हुआ है, एक्स में से हुआ है, ठीक है। तो हमारा लगा कितना होगा, लगा है हमारा एट्टी सेवन पॉइंट ट्वेल्व, ठीक है। तो हम टोटल में से एक्स में से अगर वेस्ट को निकाल दें, वन बाई ट्वेल्व को निकाल दें, तो कितना आएगा हमारा, <clears throat> ये आ जाएगा ट्वेल्व को एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस वन करेंगे, तो ट्वेल्व एक्स माइनस वन, तो ये हो जाएगा इलेवन बाई ट्वेल्व एक्स, ठीक है। तो ये टोटल हमारा क्या है, टोटल हमारा ये लगा है, ठीक है। तो टोटल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये हमारा लगा है तो x की वैल्यू निकालनी है हमें, x है हमारा टोटल एरिया, ठीक है, टोटल स्टील जो था हमारा वो, तो ये लगा है और इसकी वैल्यू है ये, तो इसे रख देंगे आमने सामने, तो eleven by twelve x equals to eighty seven point one two. तो x की वैल्यू की x equals to eighty seven point one two multiply में twelve by eleven, eleven by twelve को हम दूसरी तरफ भेजेंगे, इस वैल्यू को दूसरी तरफ भेजेंगे तो ये हो जाएगी, पलट जाएगी, ठीक है। तो इलेवन से कैंसिल आउट करेंगे, इलेवन सेवन ज़ा, इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, बचेगा कितना हमारा ten, ten plus one point लग जाएगा यहाँ पे, ठीक है। टेन और वन हो जाएगा इलेवन, तो नाइन ज़ा से, और बचेगा हमारा टू और टू पीछे ही है, तो seven point nine two, seven point nine two को हम ट्वेल्व में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा x equals to seven point nine multiply में ट्वेल्व, ये हो जाएगा nine five point zero four metre square. मतलब टोटल एरिया, टोटल हमारा कितना स्टील लगा है इतना हमने यूज़ किया है, जिसमें से वेस्ट हो गया है वन बाई ट्वेल्व, ठीक है। तो टोटल एक्चुअल में स्टील हमारा कितना यूज़ किया हमने, nine five point zero four metre. Class ninth के एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर 10 है हमारे सामने, जिसमें कह रहा है इन द गिवन फिगर, ये हमें फिगर दिया हुआ, दिया हुआ है, you see the frame of lamp shade, ये एक लैंप शेड दिया हुआ है जो लैंप के चारों तरफ कांच वगैरह का बना होता है, ठीक है। It is to be covered with a decorative cloth, इसको हमें डेकोरेटिव क्लोथ से इसे ढका जाना है। The frame has a base of diameter of 20 centimetre, तो हमें इसका डायमीटर गिवन है 20 centimetre and height of 30 centimetre, और हाइट है हमारी 30 centimetre. A margin of 2 point centimetre is to be given for folding it over the top and bottom. तो 2.5 मार्जिन रखना है हमें जो है 2.5 का टॉप पर भी और बॉटम पर भी, ठीक है। Find how much cloth is required for covering the lamp shade, तो हमें निकालना है कितना जो लैंप शेड, मतलब कितना कपड़ा जो है इसे कवर करने में लगेगा, ठीक है। हाइट है 30 और मार्जिन रखना है हमें 2.5, मतलब इसमें हम 2.5 ऊपर की तरफ, तरफ प्लस करेंगे और 2.5 ही नीचे की तरफ प्लस करेंगे, जो कि इसमें जाके अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही ऊपर से इसमें फोल्ड हो जाएगा अंदर की तरफ। तो डायमीटर है तो रेडियस क्या होगा, radius equals to twenty by two, तो ये हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। और हाइट ऑफ क्लोथ क्या होगी, हाइट ऑफ क्लोथ हो जाएगी हमारी 30 प्लस में 2.5 ऊपर वाला और 2.5 नीचे वाला, ठीक है। तो 30 प्लस में 2.5 प्लस में 2.5, तो ये आ जाएगी हाइट हमारी, हाइट आ जाएगी 35, ठीक है। इन्हीं को वैल्यूज को हम पुट करेंगे तो लैम्प शेड है, इसमें ऊपर से भी खुला है और नीचे से भी खुला है, तो फॉर्मूला लगेगा हमारा सिर्फ चारों तरफ का इसका, तो वो हो जाएगा हमारा C S A, curved surface area. तो कर्व्ड surface area होता है 2 pi R H, 2 pi R H values put करेंगे, 2 मल्टीप्लाई में twenty two by seven multiply में आर, आर है हमारा 10, मल्टीप्लाई में एच, एच हमने निकाला है 35, तो सेवन फाइव ज़ा thirty five and twenty two multiply में टू ये होता है फोर्टी फोर, मल्टीप्लाई में टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। अब जब इन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ज़ीरो कैरी जाएगा टू, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड ट्वेंटी टू, और जो एक ज़ीरो थी हमारी ये वाली, ये लग जाएगी इनके पीछे, तो two two zero centimetre square जो होगा हमारा एरिया लगेगा, इतना एरिया का हमारा क्लोथ लगेगा इस लैम्प शेड को कवर कर।